Assalamu alaikum guys welcome very very next level की वीडियो है ये और मारिया कुछ बोलना चाहती है about the creator of universe is only one ये वीडियो इंची दिर मुहम्मद अली मुझा की हम बहुत देर बाद बहुत request के बाद लेके आये हैं अब मारिया ही बोलेगी क्या हल है आपके कुमेंट सेक्शन में लास्मी बताएं और अगर आप चाहते हैं कि हम किसी आपके पसंदीदा टॉपिक पर वीडियो बनाएं तो वो भी बताएं और चैनल को सब्सक्राइब कर दें और हमारे साथ वीडियो देखें बिलकुल ये वीडियो बहुत मज़ेदार होने वाली है गाईज हम स्टार्ट करें मारिया स्टार्ट अब मेरे भाईयो ये जो अगली आयत है ये वननेस अफ गॉर्ड के उपर पुरान हकीम में तीन मकमात के उपर एक्स्टार्टरिर्री गुफ्तू हुई है उन में से एक मकम है अबी इन से फर्माओ के अगर कोई और माबूद भी होता पेरलल में एक से ज्यादा खुदा होते कमा यकूलून जैसे के ये कहते हैं इजल लब तगव इला दिल अर्शी सबीला तो यकीनां वो अल्ला के अर्श की तरफ कोई रास्ता तलाश करता ताके उस तख्ते हकूमत पे कबजा कर ले दुनिया में भी ऐसे होता है न कि एमपाइर्स कैसे खड़ी होती है छोटी एमपाइर्स जो है उन में से कोई दिलेर बादशा उठता है और वो किसी बड़ी एमपाइर को शकस्त दे के उसके तख्त पे कबजा कर लेता है फिर अनकी मिसाल में उन्हें समझाया कि अगर तुम ये समझते हो कि अल्ला के साथ और हस्तियां भी है जो माबूद है तो दुनिया में भी ऐसे ही होता है कि एक से ज्यादा अगर बादशा हो तो वापस में लड़ते हैं एक दूसरे का तखते हुकूमत चीनने के लिए अगर अल् भी होते हैं टोटल तो वो अल्ला के अर्श की तरफ जरूर जाता ताके इसके उपर कबजा कर ले अल्टीमेटली इस तरह की आयात से यर्जड निकला कि पूरी काइनात जो इतनी हर्मनी से चल रही है ये इस बात का सबूत है कि अल्ला के साथ कोई और इला नहीं है वरना तो हर वक्त फसाद ही रहता जिसना दुनिया में आपको नदर आ रहा है क्योंकि अल्ला ने दुनिया में कुली चुटी दी भी है एक तो ये मगाम है सूर बनी इसराईल का सूरत अल्बिया में भी एक आयत आएगी उसमें अल्फाज ये है कि अल्ला के साथ अगर कोई और म पिनियन हो तो दंगा फ़साज शुरू हो जाता है दो भाइयों में लड़ाई शुरू हो जाती है और तीसरा मकाम सूरह अल्मुमिनों में आया कि अगर अल्ला के साथ कोई और माबूद होता तो जगडे की सूरत में हर माबूद अपनी अपनी मुखलूक लेके अलग हो ज ये तीन आयाद बड़ी क्रिटिकल है सूरे बनी इसरेल की आयत कि अगर अल्ला के साथ कोई और इला होता तो अर्श की तरफ रास्ता तलाश करता तखते हकूमत पे कब्जा करने के लिए कोई नहीं कर रहा मुराद ये के एक राब है सूरत अल्बिया अगर अल्ला के साथ कोई और माबूद होता तो इस काइनात का निजाम दर्म बर्म हो जाता क्योंके माइंड एक नना होता दो माइंड होंगे तो आपस में ठकराएंगे अंबियां भी आपस में इक्तिलाफे राए कर लेते हैं हज़द मुसा लिसलाम और हरूद लिसलाम का एक तलाफ भी कुरान में रिपोर्ट हुआ मासूम हस्तियां हट्बाद के वो दाड़ी कहेंची हज़द मुसा लिसलाम ने अपने बड़े बाई की अलागि उनका खुझूर भी कोई नहीं था लेकिन حضرت मुसा लिएसलाम ने समझा कि इनसे मामला मिस हैंडल हुए बारल दोनों अंबिया है तो ये ल्ला ही की शान है कि वो अकेला है अदर वैस ल्ला के साथ कोई और इला होता तो निजाम दर्म बर्म हो जाता और तीसरे मकाम सूरत अल्मुमिनों कि अगर अल्ला के साथ कोई और माबूद होता तो एक्तलाव की सूरत में हर एक माबूद इलाह अपनी मखलूग लेके साइड पे हो जाता है बटवारा हो जाता है लेकिन इन में से कोई काम भी नहीं हो रहा ये इस बात का सबूत है कि इस काइनात को एक हस्ती चला लिए सुभानहु वताला अम्मा यगूलून पाक है और वो बहुत बुलंद है बरतरी वाला है हर उस बुरी सिफ्ट से वो पाक है जो लोग उसके बारे में कलेम करते है अलुवन कबीरा बहुत बुलंदी वाला बड़ी बरतरी वाला और क्या बभान अल्ला भाई मतलब ये जो आयत की परी हमने इसमें मतलब बयान किया गिया कि मतलब हाउ गलेट गॉड़ीस और वाई पर र APP रहए बारे पिच्ट बारे गर्णी बड़ी वाला फ़ानए पिच्छ्रव फोर्मूला बच्पे फाल पर लेक जाएगा पछों बच्छा क्ड़़ी तो आपको क्या लगा इस वीडियो से इंजीनियर सामने बहुत ही खुब्सूरती से बताया एक्स्प्लेइन किया कि वाइड़ क्रीटर ओफ इनुवर्स इस ओनी वन तो जिसके भी दिमाग में जो के नॉन मुस्लिम भी हूँ ये वाला सवाल आता है कि क्रीटर जो है वो एक है या नहीं है तो वो अगर ये वीडियो सुने तो यकीना उसको उसके सवालों का जवाब मिल जाएगा तो आपको अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और लाइक भी कर जी है आपको मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर बाइ बाइ अल्ला ने के बान